नमस्कार दोस्तों, मैं Amar Singh Z Morh tunnel से आप सबके लिए फिर से एक बार वीडियो लेके आया हूँ। मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर इतना डेकोरेशन क्यों हुआ है, मैं आपको बताऊँगा। लेकिन इसको समझने के लिए आपको लास्ट तक बने रहना होगा हमारे चैनल पर और वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं आपको बता दूं इतना डेकोरेशन क्यों किया गया है, क्योंकि एस्केप Tunnel कंप्लीट हो चुका है और इसका Inauguration होने वाला है, जो कि नितिन गडकरी जी के नेतृत्व में इसका उद्घाटन होने वाला है, इसीलिए इतना सारा डेकोरेशन किया। आप इस तरह देख सकते हैं, दोनों साइड में काफ़ी सारी लाइटें लगी हुई हैं और Tunnel के अंदर में भी काफ़ी सारे सजावटें किया गया है। आप इस तरह देख सकते हैं कितना सारा सजावट किया गया है। चलिए मैं आपको अंदर की तरफ लेके चलता हूँ, आप ऐसे देखते रहिए। दोनों साइड में कितना डेकोरेशन किया गया है, उनके आने पर लाइट जलाई जाएगी। आप इस तरह देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। थोड़ा बहुत मेंटेनेंस का काम बचा हुआ है, वो भी हो जाएगा, एक महीना तो लग ही जाएगा इसमें, बाकी तो हो ही गया। इसी वीडियो में लास्ट तक बने रहें आप। मैं आप सबको लेके चलूँगा पीक्यूसी मशीन के पास, दिखाऊंगा कैसे काम करती है और अभी कितना काम कर चुकी है एस्केप Tunnel का। एस्केप Tunnel का पीक्यूसी अभी 500 मीटर बचा हुआ है, एक दिन का काम है वो। साइड पर विजिट होने के कारण काम थोड़ा डिले हो गया इसलिए, नहीं तो वो भी कंप्लीट हो गया होता। चलिए मैं आपको और आगे लेके चलता हूँ। आप इस तरह देख सकते हैं बाहर के साइड का यह कुछ नज़ारा है। तो अभी मैं पहुंच गया हूं पीक्यूसी मशीन के पास। आप इस तरह देख सकते हैं यहाँ पे खड़ी हुई है पीक्यूसी मशीन और इस साइड में आप देख सकते हैं कट है जो मेन Tunnel में जाने का रास्ता। तो इस तरह देख सकते हैं आप पीक्यूसी मशीन। थोड़ा अंधेरा होने के कारण क्लियर नहीं हो पा रहा है कैसे काम करती है। मैं दूसरा चलिए मैं आप सबको मेन Tunnel में लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कितना काम हुआ है और कितना बाकी है और कितना समय। अभी मैं मेन Tunnel में आ चुका हूँ। आप इस तरह देख सकते हैं सामने डेक स्लैब का काम चल रहा है।
मैं आपको आगे भी लेके चलता हूँ। शायद सामने फायर कोटिंग का, का भी काम चल रहा है। मैं बताऊँगा फायर कोटिंग क्या होता है। इस तरह देख सकते हैं डेक स्लैब का काम हो चुका है। देखने में भी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर की साइड में कुछ कट किया गया है। किस लिए किया गया है मुझे कुछ आइडिया नहीं लग पा रहा है। बाहर के साइड में कुछ इस तरह दिख रहा है। मैं आपको बता दूं यहाँ पे फायर कोटिंग का काम चल रहा है। ये जो आप देख रहे हैं गेंट्री के बाद वायर मेश लगाया जा रहा है। उसके बाद फायर कोटिंग का मटेरियल इस पर पुट्टी की तरह चिपकाया जा रहा है ताकि एक्सीडेंट से आग लगने की संभावना कम रहे। ये ये इनका मिक्सचर मशीन है जो शॉर्ट किट भी करता है साथ में। आप इनका मिक्सचर मशीन देख सकते हैं और ये आप देख सकते हैं कितना काम कर चुके हैं, कैसे कर रहा है। ये साइड में जो आप देख रहे हैं अभी इसका फिनिशिंग और देंगे। आप इस तरह देख सकते हैं दोनों साइड में तकरीबन चार से पाँच फीट के ऊपर में फायर कोटिंग का काम हुआ है दोनों साइड में, देख सकते हैं। अभी हाल ही में हुआ इस साइड पे। इस तरह देख सकते हैं दोनों साइड में हो गया है। पीछे से भी होके आ रहा है और अभी एंडिंग है इसका। इसका काम ख़त्म होने वाला है, थोड़ा ही बचा हुआ है, 500 मीटर तकरीबन। इस तरह आप सामने की तरफ देख सकते हैं फुल डेक स्लैब का काम हो चुका है। मैं आपको और आगे लेके चलता हूँ। अभी चलने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि नीचे कीचड़ है अभी। और इस तरह टनल का बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन दिया गया है। इस तरफ हमारे राइट साइड में कुछ कट दिए गए हैं जो एस ओ एस हो सकता है। मैं और, और आगे चलता हूँ, देखते रहिए। तो अभी हमारा मेन टनल जो है वो प्रोग्रेस पे है और स्केप टनल कंप्लीट हो चुका है। आज उसका Inauguration होने वाला है और हमें बहुत ही खुशी हो रहा है यह सब सुनकर, क्योंकि मेन टनल भी जल्द ही कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का वीडियो बनाने का मकसद था मुझे आप सबको स्केप टनल की जानकारी देने के लिए, जिसका उद्घाटन मंडे को होगा। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आप सबके पास लेटेस्ट वीडियो पहुंचे।